नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस पेशल डिपोर्ट में मैं हूँ आपके साज शूती शिवास्त और आज इस पेशल डिपोर्ट में सीधे बात करेंगे रूस ने यूकरेन पर किस तरह से सुपर सॉनिक क्रूज मिसाइलों से भीशड हमने शुरू कर दी है जिया इस अब यूकरेन को जूर का जटका दिया है इस पेशल डिपोर्ट में आपको दिखाएंगे कि जिलन्सिकी के गैंग में 32 दगाबाद आखिर है कौन देखे रिपोर्ट 28 महीने से ये युद्ध चल रहा है करीब लाख भर लाशें इस युद्ध में बिच गई है एक मुल्क इस युद्ध में आधा बर्बाद हो चुका है लिक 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 रूस यूकरेन युद्ध क्यों हुआ यूकरेन की बर्बादी की वज़ा क्या है पुतिन ने क्यों योक्रेन को खंडर बना दिया दो साल से जारी बारूदी टक्राव एक जिद से शुरू हुआ वो जिद धी योक्रेन के राश्टपती जैलेंस की जैलेंस की योक्रेन को नैटो का सदस से बनाना चाहते थे उस नैटो का जो दुनिया का सबसे शर्तिशाली सेने संगठन है जिसमें 32 देशों की सेनाए हैं जिस नैटो में सुपरफावर अमेरिका शामिल है उसी संगठन में शामिल होकर योक्रेन को जैलेंस की अजेय बनाना चाहते थे लेकिन रूस के राश्यबती पुतिन को ये मन्जूर नहीं था नतीजे में शुरू हुआ योक्रेन और रूस का ये युट तारीक थी 24 फरवरी 2022 28 महीने से जारे इस जंग में आज की तारीक में जो हो रहा है वो भी दिल दहला देने वाला है पुतिन आर्मी के प्रचंड प्रहार से योक्रेन का चप्पा चप्पा थर्रा रहा है 20 फाइटर ड्रोन से बारूद बरसा कर रूसी फोर्स ने ओदेशा को खंडर बना दिया है रूस ने पांच मेसाइल धमाके कर ओदेशा में जैलन्सकी को जोरदार जटका दिया है मिकोलाइफ फ्रंट को भी रूस ने धुआ धुआ कर रखा है रूस के भीशन हमले से योक्रेन बैक फुट पर है रूस की सेना रुकने का नाम नहीं ले रही है इधर योक्रेन को युद में सबसे बड़ा धोखा मिला है धोखा भी ऐसा जिससे जैलन्सकी की जमीन खिसक ग तक रूस योक्रेन युद का अंत नहीं होता यानि जैलन्सकी कहीं के नहीं रह गए है क्योंकि जैलन्सकी ने पुतिन से पंगा ही नैटो सदसेता हासिल करने के लिए लिया लेकिन ये मेंबर्शिप जैलन्सकी के लिए महज एक ख्वाब है क्योंकि सुपर पावर अमेरिक पर जैलन्सकी को सुपर पावर का बिक नूँ नैटो युद्ध भड़काएगा पुतिन से नहीं ठकराएगा रूस से जन जीतने की शर्म जैलन्सकी का अब क्या होगा अमेरिका से दोस्ती और दुश्मनी दोनों में जोखिम है सुपर पावर किसी का नहीं युक्रेन के राश्वपती जैलन्सकी आज की तारीख में खुद कुठगा हुआ महसूस कर रहे है क्योंकि जिस अमेरिका पर भरुसा करके उन्होंने प्रेसिडेंट पुतिन से युद्ध मोल ले लिया उसी ने जैलन्सकी के अर्मानों को चकना चूर कर दिया है मतलब कोई चेंज नहीं मतलब योक्रेन अभी नैटो का सदस से नहीं है ना ही हाल फिल हाल योक्रेन के नैटो सदस से बनने की कोई गुणजाईश है इसकी तस्दीक नैटो महसचीव जेन्स इस्टोटन बॉग ने भी कर दी है तो फिर ऐसी तबाही को जैलन्सकी ने दावत क्यों दी 29 महीने से चल रहे रूस योक्रेन युद में जान माल के नुकसान के आंकड़े कलेजा खपाने वाले हैं United Nations के मुताबिक फरवरी 2024 तक युद में योक्रेन के 10,582 नागरिक मारे जा चुके हैं 19,875 लोग युद के बाद सेला पता हैं युद में फरवरी 2024 तक युउक्रेन की सभी फोर्सेस के 46,450 जवानों की मौत हो चुकी थी BBC की एक रेपोर्ट में दावा किया गया कि युद में फरवरी 2024 तक रूस के 57,722 जवानों की मौत हुई है ये आकड़े रूस, युक्रेन, युद तराज़दी का सिर्फ एक पहलू बर है क्योंकि अंतहीन युद में जानमाल के नुक्सान की सभी जानकारी किसी के पास नहीं है क्योंकि रूस के अटैक से आधा युक्रेन बारूदी बियाबान में तबदील हो चुका है रूस के आक्रमन की धार हर गुजरते दिन तेज होती जा रही है युद में फंसे युक्रेन के पास सिर्फ नैटो में शामिल होकर बचे रहने के उम्मीद थी जो फिलहाल तो पूरी होती हुई नहीं दिख रही क्योंकि अमेरिका रूस युक्रेन युद के बीच नैटो देशों की संख्या नहीं बढ़ाने जा रहा अमेरिका के इस कूट नीती और युद नीती ने जैलन्सकी को सत्मा दे दिया है क्योंकि ये बाते नैटो के शिकर सम्मेलन में कही गई है वाशिंग्टन डीसी में 32 देशों के टॉप लीडर्स ने मन्थन के बाद ये तैय किया कि फिलहाल युक्रेन को सदस्य बनाना खत्रे से खाले नहीं क्योंकि प्रेसिडेंट पुदेन इस फैसले के बाद किसी भी हद को पार कर सकते हैं इसलिए नैटो फोर्स जैलन्स की कोई युद में हथियार सप्लाई करने और सैन्यम मदद तक ही खुद को सीमित रखने के प्लान पर आके चल रही है वाशिंग्टन डीसी में नैटो शेकर सम्मेलन में नैटो देशों के नेताओं यूकरेन को अपना समर्थन जारी रखने की बात भी दोहराई है जिसके साथ ही अमेरिका ने यूकरेन को अपने सबसे घातर जंगी जहास F-16 की नई खेप पहुचाने जा रहा है अमेरिका की विदेश मंत्री अंटेनी बलेंकन ने F-16 लडाको विमानों के पहले बैच को यूकरेन भेजने का अइलान किया है F-16 को डेनमार्क और नीदर लैंड से यूकरेन भीजा गया है अमेरिका में बना F-16 दुनिया के सबसे अच्छे फाइटर जेट में गिना जाता है F-16 लडाई में कई भूमी का निभाता है ये हवा से हवा और हवा से सता पर हमले में काफी सफल रहा है ऐसे मी यूकरेन इस जेट की मदद से युद में रूस को कड़ी चुनाती दे सकता है नाटो देशों ने यूकरेन की मदद के लिए पाँच पैट्रियट मिसाइल सेस्टम के साथ एयर बैटल के हथियार की सपलाई भी शुरू करती है यूकरेन की एर फोर्स में चौथी पीडी के F-16 जेट के स्कॉर्डन में शामिल होने के बाद रूस को बराबर की टकर मिलने का दावा भी यूकरेन की तरब से किया जा रहा है हलाके इन जेट्स को हासल कर युद में इस्तिमाल करना आसान नहीं फिलहाल यूकरेन के पास F-16 उडाने वाले फाइटर पालट की कमी है हाई-टेक आस्मानी लडाकों को जंग में उतारने सीपले ट्रेनिंग और टेकनिकल सपोर्ट की यूकरेन को दरकार है हाना के जंगी जेट मिलने के साथ प्रेसिदेंट जेलंस्की का जोश हाई है यूकरेन के होसले में इजाफा तब से भी हुआ है जबसे नैटो फोर्सेज ने रूस की चोहत्दी पर मिसाइल बेस बना दिया है पोलन में अमेरिका ने बैलेस्टिक मिसाइल का बेस बनाया है पोलन के रेड जिको ओ इलाके में बने बेस का नाम एजिस अशोर है ये साइट नैटो की मिसाइल रक्षा प्रणाली का एहम हिस्सा है और इसका काम बैलेस्टिक मिसाइलों को पकड़ना, ट्रेक करना और उन्हें आसमान में ही तबाह करना है नैटो का ये मिसाइल सिस्टम मिसाइल हमलों का पता लगा कर रेडार डेटा की मदद से उन्हें बरबाद कर देगा पोलेंड में बनाया गया मिसाइल बेस छोटी और मध्यमदूरी की पलेस्टिक मिसाइलों को रोकने के लिए बनाया गया है पोलेंड में बने मिसाइल बेस के साथ यूरप में नैटो के दो बेस हो गए हैं इससे पहले रोमानिया में एजिस अशोर साइट बनाई गई थी एक तरफ नैटो रूस की घेराबंदी में जुटा है योक्रेन को युद्ध के हत्यारों की सप्लाई भी कर रहा है लेकिन जब बात योक्रेन को नैटो सदस से बनाने की आती है तब इसके लिए ना तो अमेरिका तयार हो रहा है ना ही नैटो के 32 देश आखिर पेच कहा फंसा है योक्रेन अगर नैटो सदस से बना तो रूस के खिलाफ नैटो को सेना उतारने पड़ेगी जिसके बाद युद्ध का विस्तार युरप से अमेरिका तक होगा विद्भंसक हत्यारों के इस्तिमाल की कोई लिमिट नहीं होगी एटम बमों की टकर भी माहा युद्ध में होने की आशंका है रूस के परमालू हत्यारों की काट किसी के पास नहीं इसलिए नैटो सदस्य और अमेरिका पुतिन से सीधी टकर से बचने के प्लान पर चल रहे है और अब स्पेशल रिपोर्ट में हम समझ लेते हैं क्योंकि लगता तो इसी तरह है कि हमास को कमजोर समझना इस्राइल की सबसे बड़े भूल साबित होने जा रहे है क्यों? क्योंकि अब जो खबरे आ रहे हैं वो हैरान करने वाली है इसराइल की खूफिया अजेंसियों ने ये दावा कर दिया है कि दक्षडी गजा में हमास ने बहुत बड़े हमले की पूरी तैारी कर दी है इसी पर देखें खास रपोर्ट गाजा सेटी बना कब्रस्तान पांच पांच सौ पाउंड के गिरे बंग ना तो इसराइल सीज फायर को रोकने को तैयार है और ना ही हमास जंग रोकने को राजी है ऐसे हालात में नौ महीने से चल रही जंग अब उस दोर में पहुंच चुकी है जहां या तो इसराइल गाजा पल्टी से हमास का पूरी तरह से सफाया कर दें या फिर हमास के लड़ाके और टॉप कमांडर इसराइल को मजबूर कर दें कि वो हमास के शर्टों पर सीज फायर करने को मजबूर हो जाएं जानकारों के मुदाबिक अभी तक कोई संकेत नहीं है जिससे लगे गाजा में खूनी जंग रुकेगी हालाग तो ये हो चुके हैं कि उत्तरी, दक्षणी, पूर्वी और पश्णी गाजा में मौझूद लगभग 20 लाख फिलिस्तिनी इस जंग में बुरी तरह से मारे जा रहे हैं जरा ये वीडियो देखिए, रात के अंधेरे में इस्रेली सेना मिसाइल, बम और फाइटर जेट से दक्षणी गाजा में जबरदस्त बंबारी कर रही है गाजा शहर को रात भर टार्गेट किया गया है, पिछले 96 घंटों से लगातार इस्रेली सेना हमले कर रही है जिसका नतीजा है घाजा शहर से भागते हजारों फिलिस्तीनी, जरा देखिए, कबरिस्तान बन चुका घाजा शहर के लोग गैसे जान बचा कर भाग रही है बम, धूल के गुबार और उनके बीच से भागते हजारों फिलिस्तिनी अब उन इलाकों के तरफ भागने को मजबूर हैं जहां इसरेली सेना इन्हें भेजना चाहती है हजारों फिलिस्तिनी हमास और इसरेली सेना के बीच पंस गए हैं हमास ने फिलिस्तीनियों की बस्ती के बीच अपने अड़े बना लिये हैं जहां से वो इस्रेली सेना पर हमले कर रहे हैं जिसकी वज़े से इस्रेयल के पलटवार के दौरान निर्दोश फिलिस्तीनी भी मारे जा रहे हैं इस्रेली सेना ने फिलिस्तीनियों को तोरंट गाजा शेहर खाली करने का आदेश दिया है जिसकी वज़ा से भगदल मची होई है अब आप ये भी जान लीजिए कि गाजा शेहर पूरी तरह से इस्रेली सेना क्यों खाली करा रही है जरा इस एनिमेशन को देखिए और समझे इस्रेली सेना ने एक तीर से दो निशाने लगाए हैं घाजा सेटी में फिलिस्तीनियों पर इतने जादा हमले हो चुके हैं कि जैसे इस्रेली सेना ने कहा कि घाजा सेटी खाली करो वरना मारे जाओगे उसके बाद से हजारों फिलिस्तीनी घाजा सेटी से भाग रहे हैं इधर घाजा सेटी के जो इलाके खाली होते जा रहे हैं वहाँ पर इस्रेली वायुसेना पाँच पाँच सौ पाउंड के बमों से हमास के अड़ों पर हमले कर रही है हैरानी की बात तो ये है कि पांच पांच सो पाउंड के यगातक बंब अमेरिका इस्रेल तक पहुचा रहा है इस्रेल में इस नए वार प्लैन से हमास को गाजा सिटी में भारी नुकसान हो रहा है और यही इस्रेल इस स्वक्त चाहता है अब हमास फिलिस्तीनियों को गाजा शहर में मान और ढाल के रूप में इस्तिमाल नहीं कर पा रहा है लेकिन इसके चक्कर में फिलिस्तीनी बुरी तरह से मारे और भगाये जा रही है हमास ने उड़ाए स्नाइपर और बुल्डूस है घाजा सिटी से ऐसी कई दर्दनाक और हैरांद करने वाले फ़बने आ रही है जो साफ दिखाती हैं कि इस्रेली सेना ने हमास को मारने के लिए कितनी बुरी तरह से सैनले अभियान दक्षुनी घाजा में चला रही है क्योंकि दर्चुनी गाजा से हमास के सबसे भीशन हमले अब भी इस्रेली सेना पर कर रहा है हमास के हमले का ये नया वीडियो देखिए हमास ने 10 जुलाई को इस वीडियो को जारी किया है जिसमें दावा किया गया है कि गाजा में तेल-ल-हवा इलाके में इसरेली बॉल्डोजरों और सैनिकों को हमास ने तबाह कर दिया है इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि हमास के लड़ाके इसरेल के उस बॉल्डोजर को धमाके से उड़ा रहे हैं जो बारूदी सुरंगों को दबाह कर रहा था हमास के लड़ाके सीधे सीधे पी-म ने तन्याहू को चेतावनी दे रहे हैं कि घाजा में इसरेली सैनिकों का कब्रिस्तान बन जाएगा और हमास हर हाल में घाजा जंग जीत लेगा वीडियो में जोर्दार धमाके के साथ ही बुल्डोजर एक जगा रुक जाता है जड़ा देखिए हमास का लड़ाका क्या बोल रहा है इस वीडियो में आगे हमास की कई लड़ाके घाजा में इसरेली सैना पर रॉकेट रॉंचर से हमला करते दिख रहे है यहाँ पर हमास के लड़ाके एक अपार्टमेंट से दूसरी इमारत में छिपे इसरेली स्नैपर पर सीधा निशाना लगा रही है और दावा कर रहे हैं कि उन्होंने इसरेली स्नैपर को मार डाला है घाजा युद बेहद विनाशक हो चुका है हमास हार मानने को तैयार नहीं है और इसरेली सीना हमास का सफाया करने पर तुली है इधर इसरेल के रक्षा मंत्री योगैलंट ने दावा किया है 7 अक्टूबर के बाद से अब तक 60 फीजदी से जादा हमास लडा के मारे जा चुके है योगैलंट का ये भी दावा है कि हमास की ज्यादा तर बटैलियन का सफाया हो चुका है अब तक घाजा पट्टी में 38,243 फिलिस्तिनी मारे जा चुके है जबकि घाइलों की संख्या 88,000 से जादा हो चुकी है दक्शने घाजा के रफाजा शेर खान योनस और पूरवी घाजा के शुजाया में इस्रेली सेना जम कर हमले कर रही है इस्रेली सेना ने खान योनस के पूरो में अबासन और खुजा सहित काई शेरो में तूप खाने से हमले के है पचलनो और पचानो 60 अखुज में चबले हमास पिराकनो अट 24 गड़ोदीं और रुबमा मकरिया इसावनो मखचीत माखटूफीम और नहीं निखुशीम लाशीव अट शार और नहीं कुलनो मारिखता बिताखुन और निब रोशा निखुशीम लासीगत मतरोता मिलखमा वे लाशलीम उताम इधर हमास के समर्थन में हेजबुल्ला चीफ ने खुल कर मोर्चा कोल दिया है उत्तरी इसरेयल पर हेजबुल्ला के लड़ाके अब तक 600 से जादा रॉकेटू से हमले कर चुके हैं जिसने इसरेयल के कई इलाकों में भयानत तबाही मचाई है इधर हेजबुल्ला चीफ ने ये भी अलान कर दिया है कि हम गाज़ा में पूरी तरह से हमास का समर्थन करते हैं और हमास के हर हमलों को हेजबुल्ला का समर्थन है अजूज अन नसमः बे अन तुह्जम मुकावमा फी घजज़ा लानना हू लो हक्क अल इस्राइली इन्तिसारां वादिछां सरीरां हासिमां फी घज़ज़ा में बाद बद्री हद्दी बत्ताबिर अलाम है सवफयाति इला लुबनान वा इला गेर लुबनान वस्यफरत शुरूत हूँ अला कुल दूल और शुब मन्तका इधर प्रधान मंत्री नेतनियाहू लगबग हर दिन जंग के कमांड सेंटर में कमांडरों से यही पहला सवाल करते हैं कि हमास की आखरी बटैलियन कब खत्म होगे लेकिन हैरानी की बात यह है कि अब तक इजरेल के टॉप कमांडरों ने घाजा और लेपनान पर जितने भी बड़े जंगी दावे किये हों वो सब के सब हवा हवाई निकले हैं हकीकत में इजरेली सीना के पास घातक हथियारों के भारी कमी है और यही वज़E है कि इजरेल को लगने लगा है कि मध्यपूरों के देशों के साथ साथ ईरान, सीरिया और यमन, इस्रेल पर हमला कर सकते हैं इसी को देखते हुए इजरेल के विधेश मंत्रि इजरेल कईड्स ने अब कयामत युद्ध किधम्की दी है इस्रेल कैड्स ने सोशल मीडिया मंच X पर लिखा है कि इरान को उसके विद्भंसक संदेश ने उसे विनाश के योगे बना दिया है जो शासन विनाश की धमकी देता हो, उसे बरबाद कर दिया जाना चाहिए इस्रेयल कैट्ज ने ये भी लिखा है कि अगर इराम समर्थित हिजबॉला लेबनान से इस्रेयल पर अपनी गोले बारी बंद नहीं करता और पॉडर से दूर नहीं जाता है तो इस्रेयल उसके खिलाफ पूरी ताकत से करवाई करेगा वेलहार गाजा में जो हालात बने हैं वो बेहत विनाशक हैं अब देखना होगा कि इस्रेयल गाजा पट्टी से हमास का सफाया कर पाता है या फिर नहीं